नमस्कार, Aasan Pal में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि अभी नवरात्रा चल रहे हैं और जो हमें ये डिश बनाकर लाए हैं साबूदाना और अरबी की, ये बहुत ही स्वादिष्ट डिश है। तो देखिए इस तरह से ये हमने गोल गोल इसको बड़ा टाइप के बनाए हुए हैं, तो आप भी इसको बड़ा तरह के बना सकते हैं। और ये देखिए थोड़ा हमने इसको चपटा भी बनाया है, इसको हमने टिक्की जैसे बनाया है। आप चाहें तो इसको मंगोड़ी की ऐसा शेप दे सकते हैं या फिर टिक्की जैसा शेप दे सकते हैं। और ये देखिए यहाँ पर ये हमने पूड़ी जैसे बनाया है, तो इसको हमने थोड़ा बड़ा कर दिया है। आप चाहें तो इसको सॉफ्ट बना सकते हैं या फिर इसको आप बहुत ज़्यादा क्रिस्पी भी बना सकते हैं। ये देखिए आप किस तरह से एकदम से सॉफ्ट और क्रिस्पी है। इसको आप एक दिन बना के रख लेंगे तो आप इसको आराम से हफ्ते भर तक खा सकते हैं। ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा और आपको रोज़ रोज़ ये बनाना नहीं पड़ेगा। तो ये चटपटा नाश्ता लेकर आए हैं जो व्रत में आप आराम से खा सकते हैं, जिसे बनाना बहुत सरल है। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर आप साबूदाना देख रहे हैं, साबूदाना को हमने साफ़ करके पानी में कुछ देर भिगोया था, फिर उसको छन्नी में छानने के लिए रख दिया था और ये बहुत अच्छे से फूल चुका है। यहाँ पर धनिया पत्ती और हरी मिर्च हमने ली है और ये भुना कुटा हमने ये जीरा लिया है। और यहाँ पर हमने देखिए अरबी ली है, यहाँ पर आलू का प्रयोग हम नहीं करेंगे। और ये हमने मूंगफली को यहाँ पर भून लिया था, छील लिया था और इसको कुछ बारीक और कुछ मोटा हमने इसको कर लिया है। अब हम इसको बनाना शुरू करते हैं। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल Aasan Pal को सब्सक्राइब न किया हो तो आप जल्दी से जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर करना और कमेंट में जय माता दी लिखना बिल्कुल भी ना भूलें। यहाँ पर देखिए सारे सामान को हम इकट्ठा मिला ले रहे हैं। ये भुना कुटा हुआ जीरा है हमारा और यहाँ पर हमने धनिया पत्ती और ये मिर्ची डाली है। मिर्ची आप अपने स्वाद के अनुसार डालिए, जिस तरह से आप तीखा खाते हैं। और यदि आप व्रत के लिए नहीं बना रहे हैं तो आप इसमें चाट मसाला, गरम मसाला या प्याज टमाटर वगैरह या कोई भी अपने मनपसंद की चीज़ इसमें डाल सकते हैं। ये हमने देखिए मूंगफली डाल दी है और ये हमने व्रत वाला नमक डाला है। आप यदि नॉर्मली बना रहे हैं तो आप खाने वाला इसमें नमक डाल दें। तो ये बहुत अच्छा नाश्ता बनेगा और ये व्रत में आराम से आप इसे खा सकते हैं। बिना व्रत के भी बनाएंगे खाएंगे तो बहुत ही टेस्टी बनता है। और सबसे अच्छी बात यह है कि बहुत ज़्यादा ये क्रिस्पी बनता है। आप इसको एक बार ज़रूर बना के देखिए। यहाँ पर देखिए हमने तेल डाल दिया है कढ़ाई में, ये गर्म होने के लिए। आप चाहें तो इसमें घी भी डाल सकती हैं। और यहाँ पर ये देखिए हमारे साबूदाना और अरबी का जो डो था वो हमने तैयार कर लिया है और इसकी हम बॉल बनाकर रख दे रहे हैं। बॉल बनाकर हम रख देंगे तो हमें काम करने में सहायता होगी, आगे के लिए सुविधा हो जाएगी। और यहाँ पर देखिए तेल हमारा अच्छा गर्म हो चुका है। जब तेल हमारा अच्छा गर्म हो जाए तो हमें यहाँ पर इस जो साबूदाना का जो डो है तो इसमें हम अपने मन चाहे आकार के हम इसमें शेप देकर इसमें कुछ भी भजिया मंगोड़ी जैसा शेप दे सकते हैं। तो आप इसको भजिया मंगोड़ी जैसे स्टाइल में भी बना सकते हैं, कोई से अभी जिस तरह का आपका मन है उस तरह से आप मनचाहे आकार में इसको शेप दे लीजिए। यहाँ पर देखिए हमें जल्दीबाजी नहीं करना है, इसको आराम से इसको अल्टाना पलटाना है और तेज़ आंच करना है। ये देखिए हमने इकट्ठा इसको पलटा दिया है। यदि आप बिना यदि आपका तेल ठंडा होगा तो हमारे ये जो हम बड़े बना रहे हैं ये बिखर जाएंगे। तो आपको बार बार झरिया नहीं चलानी है कढ़ाई में और इसको थोड़ी देर में निकालना है। ये देखिए हमारे अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं और आग भी आप देख रहे हैं बहुत तेज़ है, क्योंकि ये मद्दी आंच में नहीं बनाए जाते हैं, ये आपके बिगड़ भी सकते हैं। और ये देखिए किस तरह से देखने में बहुत ही अच्छे क्रिस्पी लग रहे हैं और खाने में भी बहुत अच्छे क्रंची लगेंगे।
अब मैं दूसरा तरीका आपको बता रही हूँ। ये हमने पॉलीथीन ली हुई है और जो हमने बॉल बना के रखी हुई थी, आप इसको छोटी बड़ी किसी भी तरह की बॉल बना सकते हैं। और यहाँ पर देखिए थोड़ा सा एक दो बूंद के लगभग हमें तेल ले लेना है और यह पन्नी को यहाँ पर डबल कर लिया है और हमने कोई भी कटोरी, प्लेट, थाली की मदद से इसको हल्का सा चपटा करना है। आप चाहें तो हाथ से भी इसको चपटा कर सकते हैं। जिस तरह से मोटा पतला आप ये पूड़ी जैसे बनाएंगे तो वैसा आप इसको रख सकते हैं। तो इस तरीके से ये हमने पूड़ी जैसे बनाया है। आप इसको चाहें तो हरी धनिया की चटनी होती है या फिर आप टमाटर की जो व्रत वाली चटनी है तो उसके साथ आप इसको खा सकते हैं। सबसे विशेषता वाली बात यह है कि आप व्रत में मीठा आप खा खा कर यदि परेशान हो जाते हैं, छक जाते हैं, तो आप एक बार ये क्रिस्पी चटपटा नाश्ता ज़रूर बनाइए। आप इसमें नींबू भी डाल सकते हैं और कड़ी पत्ता भी डाल सकते हैं। ये देखिए इस तरह से हमारी बन गई है। मैं पलटा के आपको बता रही हूँ। ये देखिए दोनों तरफ से बहुत अच्छी है। तो आप इसको रोज़ भी बना सकती हैं और ज़्यादा क्रिस्पी कर ले तो ये आठ दिन तक आराम से चल सकती है। तो वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइए।